Cricket fans अभी न्यूजीलैंड के हाथों मिली 3-0 वाली हार से उबर नहीं पाए हैं, लेकिन इसके साथ साथ खुद को ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए तैयार भी करना है। Team india Australia पहुंचे उससे पहले ही India A Australia पहुंच गई है, जिसमें कई बड़े खिलाड़ी भी शामिल हैं। लेकिन पहली ही परीक्षा में India A की भी हालत खराब हो गई है। कुछ फैंस तो ये भी कह रहे हैं कि ये आने वाली सीरीज का ट्रेलर भी है। वो तो भला हो Dhruv Jurel का, जिन्होंने team india की इज्जत बचा ली। Dhruv Jurel ने India A और Australia A के बीच दूसरे अनऑफिशियल टेस्ट मैच में 186 गेंद में 80 रनों की शानदार पारी खेली है। मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में खेले जा रहे इस मुकाबले में उन्होंने अपनी पारी से team india की लाज बचाई। भारतीय टीम ने 64 रन के स्कोर पर ही 5 विकेट गंवा दिए थे। इसके बाद जुरेल अकेले Australia A के अनुभवी गेंदबाजों के सामने सैनिक की तरह लड़ते हुए नजर आए। उन्होंने पहले देवदत्त पडिक्कल, फिर नीतीश रेड्डी और बाद में गेंदबाजों के साथ मिलकर साझेदारी की और स्कोर को किसी तरह 150 के पार वो ले गए। Australia A के खिलाफ पारी के मुकाबले में India A बिना खाता खोले ही 2 विकेट गंवा चुकी थी। वहीं 11 रन के स्कोर पर team india के 4 विकेट आउट हो गए थे। इसके बाद विकेटकीपर बल्लेबाज Dhruv Jurel ने अकेले लड़ाई लड़ी। उन्होंने पहले देवदत्त पडिक्कल के साथ मिलकर 53 रन की साझेदारी की और india की पारी को पटरी पर लाने की कोशिश की। तभी 64 के स्कोर पर पडिक्कल भी आउट हो गए। जुरेल ने फिर भी हार नहीं मानी। उन्होंने फिर ऑलराउंडर नीतीश रेड्डी और फिर निचले क्रम के बल्लेबाजों के साथ मिलकर 91 रन जोड़े और टीम को 155 तक पहुंचा दिया। लेकिन इस बार वो खुद ऑस्ट्रेलिया गेंदबाज का शिकार बन गए। उनके जाने के बाद india सिर्फ 6 ही रन जोड़ सकी। India A के लिए ये स्कोर बड़ा नहीं था, लेकिन उनकी पारी की बदौलत India A की टीम किसी तरह 161 के सम्मानजनक स्कोर तक पहुंच पाई। पूरी टीम ने पहली पारी में कुल 343 गेंद का सामना किया। इसमें से अकेले Dhruv Jurel ने ही 186 बॉल खेली थी, यानी पारी की आधी से ज्यादा गेंद तो जुरेल ने ही खेली थी। वहीं टीम के टोटल में भी करीब आधा रन उनका ही रहा। जुरेल की इस लड़ाई को देखकर कमेंटेटर उनकी तारीफ करने पर मजबूर हो गए। एक कमेंटेटर ने यह भी कहा कि Dhruv Jurel की मानसिकता और हाव भाव बहुत हद तक विराट कोहली की तरह है। इससे पहले जब उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ शानदार बल्लेबाजी करते हुए इंग्लैंड को हराने में मदद की थी, तब भी उनकी तुलना धोनी से होने लगी थी। बता दें कि जुरेल के पिता भारतीय सेना में अपनी सेवाएं दे चुके हैं। जुरेल को भी सेना बहुत पसंद है और जब भी वो कोई बड़ी पारी खेलते हैं तब सलामी देकर उसे सेलिब्रेट भी करते हैं। लेकिन सवाल तो ये है कि आखिर जब असली team india Australia के खिलाफ खेलेगी तब क्या हाल होगा, क्योंकि India A की तो हालत खराब हो गई है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। शुक्रिया।